नमस्कार, आप देख रहे हैं News18 बिहार झारखंड का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं हूं शुभे मिश्रा आपके साथ। इन दिनों गणेश पूजा की धूम पूरे देश भर में देखी जा रही है, लेकिन इसी गणेश पूजा में अगर उपद्रव हो जाए तो आप क्या कहेंगे। एक ऐसी ही तस्वीर कर्नाटक से सामने आई है जहां पर नागमंगला में गणेश पूजा के दौरान ही उपद्रव मच गया। आपको बता दें कि चारों तरफ से लाठी डंडे चलने लगे, जिसके बाद से इलाके में धारा 144 लगा दी गई। दरअसल गणेश विसर्जन के दौरान ये गणेश की प्रतिमा विसर्जित करने के लिए ले जाई जा रही थी मस्जिद के रास्ते, और इसी रास्ते पर दोनों पक्षों की तरफ से विवाद हो गया और विवाद इतना ज्यादा बढ़ गया कि वहीं पर लाठी डंडे चलने लगे और उपद्रव करने लगे सभी उपद्रवी। और इसी बीच पुलिसकर्मी भी वहां पर पहुंचे और कोशिश ये की गई कि स्थिति को तनावपूर्ण से रहित बनाकर शांतिपूर्ण माहौल बनाया जा सके, लेकिन वहां पर स्थिति और भी ज्यादा तनावपूर्ण बन गई। आपको बता दें कि फिलहाल इस पूरे इलाके में धारा 144 लगाई जा चुकी है। क्या कुछ हुआ वहां पर, क्या है पूरी जानकारी, आपको बताते हैं। घटना की जानकारी होते ही मौके पर पुलिस पहुंची, लाठीचार्ज की। इस घटना में पुलिसकर्मी भी जख्मी हुए हैं। सीनियर पुलिस अधिकारियों ने बताया कि हालात तनावपूर्ण लेकिन नियंत्रण में हैं। जानकारी के अनुसार नागमंगला के बद्री कोप्पल में गणेश प्रतिमा स्थापित की गई थी। जब मस्जिद के पास से गणेश प्रतिमा के विसर्जन का जुलूस निकल रहा था, उसी समय दो गुटों के बीच झड़प हुई। पुलिस के लाठीचार्ज से नाराज हिंदू समुदाय ने थाने के सामने विरोध प्रदर्शन किया, आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग करने लगे और इससे इलाके में तनाव की स्थिति हो गई। हालात को देखते हुए पुलिस ने धारा 144 लागू कर दी। साउथ जोन के आईजीपी बोरलंगिया ने बताया कि गणेश जुलूस के दौरान पथराव होने की खबर मिली है। उन्होंने कहा कि झड़प के बाद उपद्रवियों ने कुछ दुकान और बाइक में आग लगा दी। इस हादसे में दो पुलिसकर्मी जख्मी हुए। आईजीपी ने बताया कि स्थिति अब नियंत्रण में है। पूरे इलाके में तीन दिन के लिए धारा 144 लागू की गई है। बताया जा रहा है कि पेट्रोल बम और अन्य हथियारों के इस्तेमाल की कोई सूचना नहीं है। आईजीपी बोरलंगिया ने कहा कि पुलिस ने कुछ लोगों को हिरासत में लिया, जांच लगातार जारी है। इस मामले पर राज्य के गृह मंत्री जी परमेश्वर ने कहा कि गणेश विसर्जन के दौरान किसी ने पथराव किया, इन लोगों ने भी वैसा ही जवाब दिया। अब स्थिति नियंत्रण में है। दोनों पक्षों के बीच करीब बावन लोगों को गिरफ्तार किया गया, अतिरिक्त बल भेजे गए, लोग जख्मी हुए, ब्यौरा जुटाया जा रहा है। मांड्या के एसपी मल्लिकार्जुन बालांडी ने कहा कि जब मस्जिद के सामने गणेश विसर्जन का जुलूस पहुंचा, वहां से आगे बढ़ने में थोड़ा समय लग गया। इस वजह से दो गुटों में बहसबाजी हुई। इस दौरान पुलिस ने भीड़ को तितर-बितर करने के लिए लाठीचार्ज की। बाद में लोगों के एक समूह ने थाने के सामने विरोध शुरू कर दिया। दूसरे समुदाय भी पथराव करने लगे। उपद्रवियों ने दो बाइक और चार चार दुकानों में आग लगा दी। हालात तनावपूर्ण लेकिन नियंत्रण में हैं। नागमंगला शहर में तनाव के बाद आज स्कूल और कॉलेजों में छुट्टी की घोषणा की जा चुकी है। तो आपको बता दें कि गणेश पूजा की धूम पूरे देश भर में देखी जा रही थी, लेकिन इसी बीच उपद्रव की तस्वीर नागमंगला से सामने आ गई। तीन दिनों के लिए धारा 144 लागू, लागू कर दी गई है और बताया जा रहा है कि सभी स्कूल और कॉलेजों को भी बंद कर दिया गया है। शुक्रिया।